नमस्कार, श्रीराम डिफेंस एकेडमी की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है परसेंट यानी कि प्रतिशत। इससे पहले हम लोगों ने जो अर्थमेटिक है उसके हमने जो बेसिक यानी कि जैसे मान लीजिए number system, LCM, HCF, decimal यानी कि जो भिन्न वाले क्वेश्चन और स्क्वायर रूट वो कंप्लीट कर लिए हैं। अब है percentage. तो ये जो परसेंट है ये आपके आने वाले जो आगे टॉपिक होंगे उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मान लीजिए साधारण ब्याज हो गया, चक्रवृद्धि ब्याज हो गया, इसके अलावा हो गया प्रॉफिट लॉस लाभ हानि वाला, पार्टनरशिप यानी कि जो पार्टनरशिप के क्वेश्चन आते हैं उसमें भी आपके ये प्रतिशत का यूज होगा। तो यानी कि ये इसका जो एरिया है परसेंट का बहुत बड़ा है और इसे आपको अच्छी तरीके से समझना है। अगर आपका इसका बेसिक कॉन्सेप्ट यानी कि इसकी जो आपने जड़ को पकड़ लिया तो आप आगे जो भी क्वेश्चन है उनको अच्छी तरीके से कर पाएंगे। और यही जो परसेंट है ये आपका टाइम भी बचाएगा। मतलब ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसे आपको बहुत ध्यान से समझना है और इसके अंदर आपको महारत हासिल करनी है, इतना समझिएगा। तो परसेंट का मतलब क्या होता है सबसे पहले ये देखते हैं हम लोग। तो परसेंट मतलब होता है, जैसे आपने ये कहीं देखा होगा, जैसे ये देखिए परसेंट आपने देखा होगा, जैसे ये परसेंट हम इस तरीके से इसको इसका जो चिन्ह होता है ये परसेंट का चिन्ह होता है। अब मान लीजिए दो परसेंट यानी कि परसेंट को अगर भिन्न में बदलना हो तो कैसे करेंगे? भिन्न मैंने बताई थी आपको, जैसे दो बटे सौ। जब परसेंट वाले नंबर को भिन्न में अगर बदलना होता है तो हमें क्या करना है, सौ का भाग देते हैं, एक बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट। इसके अलावा जैसे मान लीजिए तीन परसेंट है तो क्या करेंगे, तीन बटे सौ। और वहीं अगर थ्री तीन बटे सौ को अगर हमें परसेंट में कन्वर्ट करना है तो क्या कर देंगे, सौ से गुणा कर देंगे। तो ये तो आपको बहुत सिंपल समझ में आ गया होगा कि भाई कैसे क्या करते हैं। अगर परसेंट को भिन्न में करना है तो बटे अपॉन में ला दीजिए, यानी अपॉन में भाग कर दीजिए। और अगर यहाँ पर ये जो बटे में दे रखा है यानी कि भिन्न में है उसको सौ से गुणा कर देंगे तो क्या बन जाएगी, परसेंट बन जाएगी। अब जैसे मान लीजिए आपके एग्जाम में सौ में से आपको साठ नंबर मिले, क्या मिले, साठ नंबर, तो कितना परसेंट हो गया? तो देखिए साठ नंबर मिले और सौ ही आ गया, यानी कि सौ में से साठ नंबर आपने ले लिए तो साठवां भाग आपके पास है, तो कितना परसेंट हो गया, वही सौ से गुणा कर देंगे तो कितना हो गया, साठ परसेंट हो गया। तो ये समझ में आ गया। इसके अलावा देखिए जैसे चवालीस परसेंट आपको सौ में से मिले, यानी कि चवालीस सौ भाग सौ का कौन सा परसेंट होगा, तो इसे देखिए इस तरीके से करिए, चवालीस बटे सौ और ये सौ किया हमने, ये आ गया चवालीस परसेंट।
बहुत सिंपल समझ आ गई। अब अब देखते हैं हम लोग चवालीस परसेंट को हम अगर भिन्न में कन्वर्ट करते हैं तो चवालीस बटे सौ हो गया आपके सामने। तो ये तो हो गए आपके बेसिक कॉन्सेप्ट। अभी हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए परसेंट शब्द लैटिन भाषा के परसेंटम से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है प्रति एक सौ। ये मैंने आपको पूरा बता दिया है। यहाँ पे देखिए, जैसे मान लीजिए चालीस में से चालीस नंबर मिले सौ में से, तो ये क्या है भाई, ये दर होती है। दर होती है मतलब जैसे कितने लोग, चालीस, अगर मान लीजिए तीन लोग हैं तो दो को चालीस मिल जाएंगे और एक को कितने मिल जाएंगे, बीस रुपये मिल जाएंगे। मान लीजिए सौ रुपये हैं तो एक दो को चालीस और एक को बीस रुपये मिल जाएंगे इस हिसाब से। या फिर पच्चीस बटे सौ, तो चार लोगों को कितने मिल जाएंगे, पच्चीस पच्चीस पच्चीस। ये दर हो गई तरीके से। तो पच्चीस बटे सौ में पच्चीस प्रतिशत की दर है, ठीक है, अर्थात सौ भागों में पच्चीस भाग, पच्चीसवां भाग किसी इंसान को मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल दे रखा है, उसके बाद हम और आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे पीली, हरी, लाल और नीली चार कलर की दे रखी हैं आपको टाइल्स। कितनी कितनी है, चौदह, छब्बीस, पैंतीस, चौदह, सॉरी पच्चीस। टोटल कितनी है हमारे पास, सौ है। इसकी चौदह यानी प्रतिशत दर कितनी होगी, इसकी चौदह हो गई, इसकी छब्बीस है और इसकी कितनी है पैंतीस, तो इसकी कितनी होगी, पच्चीस होगी। अगर अगर भिन्न की बात करें तो चौदह बटे सौ हो गया। अगर इसको हमें कन्वर्ट करना है परसेंट में तो क्या करेंगे, सौ से गुणा कर देंगे तो कितना हो गया, चौदह परसेंट हो गया। इसको बोलते हैं चौदह प्रतिशत, छब्बीस प्रतिशत। ये आपको सारे निकालने हैं और करने हैं। समझ दिया आपको। अब देखिए यहाँ पर ये जो आपके सामने पिक्चर है और जिसमें ये जो चीज़ दे रखी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो आपके सामने है यहाँ से आप समझिए। जैसे मान लीजिए आपके पास एक बटे दो है और आपसे बोला गया कि प्रतिशत में कन्वर्ट कीजिए तो कितना हो गया, पचास परसेंट हो गया। कैसे किया पचास परसेंट, सौ से गुणा कर दिया तो कितना हो गया, पचास परसेंट। एक बटे तीन, इसको सौ से गुणा करेंगे, कैसे करेंगे देखो जरा, तीन तीन नौ, एक बचा, तीन तीन नौ, अब तो कितना बनाइए हमारे पास, तैतीस सही एक बटा तीन। ये देखो परसेंट आ गया हमारे पास, तैतीस सही एक बटा तीन बन गया आपके सामने। वहीं अगर हम बात करें एक बटे चार को, तो फिर वही सौ से गुणा करेंगे, काट लीजिए, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, यानी कि पच्चीस परसेंट। ये देखिए आपके सामने आ गया। एक बटे पाँच का मैं आपको क्यों समझा रहा हूं, अभी आपको समझ आएगा सबको। ये हो गया बीस परसेंट। एक बटे छः का तो एक बटे छः देखो कैसे करेंगे, सौ में छः का भाग लगा दीजिए, ठीक है। तो एक बार गया आपके सामने, कितना बचा, चार बचा, और ये छत्तीस, तो यहाँ पे कितना बचा आपके पास, चार, तो सोलह चार बटे छः। अब ये भी कट जाएगा, तो कितना हो गया आपके पास, सोलह सही दो बटे तीन। ये देखिए ये आ गया। तो यहाँ पर ये चीजें हमने आपको निकालना आप लोग सीखे। तो आपको ये देखो दस तक, और यहाँ पे देखिए ये सत्रह अठारह, ये पूरा हमने बीस तक, एक से लेकर ये एक से लेकर बीस तक ये आपके सामने हैं दे रखे हैं। इसके अलावा एक पच्चीस का भी है आपके सामने, और ये कुछ आपके बेसिक ये भी चीज़ मैंने आपको यहाँ पे लिख रखी है। इन सबको हम समझेंगे। और देखो रटना कुछ भी नहीं है, ये आपको मैंने निकालना सिखाया है। यहाँ से आपको आप लोग ये क्वेश्चन करोगे तो आपको ये चीज़ें जब क्वेश्चन करोगे तो अपने आप ही याद हो जाएंगे, और मैं यहाँ पे करा रहा हूँ तो आपको अपने आप ही याद हो जाएगा। तो देखो क्या करना है। अब जैसे मान लीजिए कहीं पर आ गया दो बटे तीन का प्रतिशत निकालिए, यहाँ पे एक बटे तीन है, उसका आ गया दो बटे तीन का प्रतिशत निकालिए। आप कैसे निकालोगे, आप सौ से गुणा करोगे पहले तो, ठीक है, फिर दो सौ को करोगे पहले, दो सौ में आप तीन का भाग लगाओगे तो तीन छः अठारह, फिर तीन छः अठारह और ये दो हो गया। तो ये तो हो गए उन लोगों के लिए जो सिंपल तरीके से जानते हैं। हम यहाँ पे तरीका बताएंगे फटाफट। तो देखो क्या करना है आपको, जैसे ही आपसे पूछा जाए कि दो बटे तीन है, तो अब आपको देखना है कि इसका जो ये हर है, यानी कि इसका जो डिनोमिनेटर है, जो इसका बेस है वो कितना है। तो इसको हम इस, इस तरीके से लिख सकते हैं, एक बटे तीन मल्टीप्लाई दो लिख सकते हैं इसको। अब एक बटे तीन का क्या है, देखो जरा यहाँ पे तैतीस सही एक बटे तीन, यानी मिक्स फ्रैक्शन में दे रखा है आपको, तैतीस सही एक बटे तीन है। इसको हमें दो से गुणा कर दीजिए, तो दो को सिक्सटी सिक्स से करेंगे दो बटे तीन। समझ में आ गया। इसी तरीके से मान लीजिए आपसे पूछा गया यहां पर कि तीन बटे तीन का निकालिए, तो यहां पर तो सीधा ही आपके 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 पास हो गया एक परसेंट हो गया, यानी कि एक का सौवां भाग, यानी कि आपके पास एक परसेंट हो गया यहाँ से। इतना समझ में आ गया आपके सामने। तो देखो और देख लेते हैं हम लोग, यहां पर अगर मान लीजिए आपसे पूछा गया तीन बटे चार, तीन बटे चार का परसेंट बताइए। तो अब आपको देखना क्या है, यहां पर वापस देखिए, तीन बटे चार का आपको बताना है परसेंट। परसेंट कैसे बताओगे, देखिए एक बटे चार कितना है हमारे पास, पच्चीस है, कितना है, पच्चीस परसेंट है, तो तीन कितना हो जाएगा, तीन से पच्चीस तीन पिचहत्तर, पिचहत्तर परसेंट। इसको अगर आपको सिंपल तरीके से करना है तो वो करके देख लीजिए, सौ से गुणा कर देंगे हम लोग, ये हो गया आपके पास पच्चीस को तीन से किया पचहत्तर परसेंट। ये समझ में आ गया आपके सामने। अब एक और चीज देखिए, आपसे पूछा गया चार बटे तीन, कितना पूछा गया? चार बटे तीन। चार बटे तीन किया गया तो कितना देखो, एक बटे तीन का देखो कितना है, एक बटे तीन का कितना है हमारे पास तैतीस, एक बटे तीन है। यहाँ चार से हम क्या कर देंगे, डायरेक्ट गुणा कर देंगे, तो चार तीन बारह, चार तीन बारह, बारह और एक तेरह और चार बटे तीन। अब देखो क्या ये सही है? नहीं, ये सही नहीं है। क्यों नहीं है सही? क्योंकि अगर आप इसको सिंपल तरीके से करके देखोगे, चार बटे तीन को देखो सिंपल तरीके से अगर आपको निकाल हम लोग तो चार सौ हो गया, चार सौ तीन का बार लगाया, एक बार गया आपके सामने है ना, तो तीन आ गया, यहाँ पे दस बचा तीन तीन नौ, यहाँ पे अगेन यहाँ पे कितना आ गया आपके पास, और तीन तिया नौ, तो हमारे पास आ रहा है एक सौ तैतीस बटे एक बटे तीन आ रहा है हमारे पास, बट हमारे पास एक सौ बत्तीस चार बटे तीन आ रहा है। तो मैंने आपको यहाँ पर इसे समझिए, यहाँ पर देखो आपको मिक्स फ्रैक्शन वाला जो क्वेश्चन जब मैंने समझाया होगा आपको फ्रैक्शन यानी भिन्न वाले, तो उसमें मैंने कहा होगा कि जो आपका हर है मिक्स फ्रैक्शन के अंदर हर है वो सॉरी जो अंश है वो हर से बड़ा नहीं हो सकता। जो अंश है यानी कि जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से बड़ा नहीं हो सकता। अगर बड़ा होता तो क्या करेंगे, सिंपली अब क्या करना है, इसको इस तरीके से लिखिए एक सौ बत्तीस। अब देखिए इसमें चार का भाग लगाएंगे तो कितनी बार जाएगा, चार में तीन एकम तीन, एक, एक बटे तीन। अब इसको इसे प्लस कर दीजिए एक सौ तैतीस एक बटे तीन, आगे आपके सामने ये वापस समझिए इसको। तो जैसे मान लीजिए आपके सामने दिया है पाँच बटे तीन, क्या दे रखा है आपको पाँच बटे तीन, और आपसे बोला गया है कि इसको परसेंट में कन्वर्ट कीजिए। तो करना क्या है, स्टार्टिंग से आपको देखना है कि पाँच बटे तीन में एक बटे तीन की क्या वैल्यू है, क्या परसेंट दे रखा है आपके सामने, ये दे रखा है हमें तैतीस, ये देखो ये लिखा तैतीस एक बटे तीन। ओके, अब इसे हमें पाँच से गुणा करना है, तो पाँच को पहले हम तीन से करेंगे, पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह, और ये हो गया पाँच बटे तीन। अब इसको अगेन मिक्स फ्रैक्शन यानी कि सही जो बटा है उसमें देख लेते हैं हम लोग। तो कैसे करेंगे, पाँच में तीन का भाग लगाया, कितनी बार गया, एक बार गया, ये बचा आपके पास, ये बचा दो। तो इसे आप ऐसे लिख सकते हैं एक सही दो बटा तीन, तो तीन और ये तीन दो पाँच, ठीक है। तो अब इसे कैसे लिखेंगे, एक सौ पैंसठ एक प्लस दो बाई तीन, इसको कर दीजिए एक सौ छियासठ दो बाई तीन, ये हो गया आपके सामने। यानी कि जो आपका अंश है वो बड़ा नहीं होगा, हर हमें छोटा रहेगा हर से, ये हो गया। और देख लेते हैं एक बार और समझिए ध्यान से। जैसे मान लीजिए आपके दे, दे दिया यहाँ पे सिक्स बाई तीन, कितना गया, दो कट गया, तो अब दो को करेंगे तो सौ से कर दीजिए तो कितना हो गया, दो परसेंट। अभी हम फ्रैक्शन को परसेंट में कन्वर्ट कर रहे हैं, उसके बाद हम आगे भी देखेंगे जब आपको सिंपल तरीका भी सिखाएंगे। अभी आप बहुत सिंपल देखिए। अब एक जैसे मान लीजिए एक बटे चार दे दिया आपके सामने, क्या दे दिया, एक बटे चार, और आपसे पूछ लिया कि पाँच बटे चार का बताइए परसेंट कितना बताइए, चार पाँच बटे चार का परसेंट बताइए। तो देखिए इसे कैसे करेंगे, पहले आपको एक बटे चार का याद होना चाहिए कितना है भाई, पच्चीस परसेंट होता है एक बटे चार का। पच्चीस परसेंट में पाँच को कर दीजिए, एक सौ पच्चीस परसेंट आ गया। ओके, और देखिए यहाँ पर हम्म जैसे मान लीजिए एक बटे छः है, क्या है, एक बटे छः, और इसका दे रखा है सोलह बटे सोलह सही दो बटे तीन। ओके, अब आपसे पूछ लिया दो बटे छः का बताइए, तो सिंपल देखिए दो बटे छः यानी कि एक बटे तीन का कितना होता है, एक बटे तीन का होता है तैतीस सही एक बटा तीन का परसेंट। यहाँ से भी आप कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे जरूरत नहीं है, डायरेक्टली हम लोग यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है। और देखिए जैसे मान लीजिए आपके सामने एक बटे सात है, कितना है, एक बटे सात, उसका परसेंट दे रखा है चौदह सही दो बटे सात परसेंट। अब आपसे पहले दो बटे सात पूछ लिया आपसे, कितना पूछ लिया, दो बटे सात। तो क्या करेंगे, एक बटे सात का देखना है पहले आपको। एक बटे सात क्या है, चौदह सही दो बटे सात है, कितना है, चौदह सही दो बटे सात। तो चौदह सही दो बटे सात को क्या कर देंगे, दो से गुणा, तो चौदह अट्ठाईस और चार बटे सात। यहाँ पे देखिए ये छोटा है तो ये सही है हमारा।
अगर मान लीजिए आपसे पूछ लिया तीन बटे सात का निकालो परसेंट, तो आप पहले वो मल्टीप्लाई करेंगे तीन बटे सात को इस तरीके से। देखो वो तरीके तो वो बच्चों वाले हो गए, बच्चों वाले मतलब उसमें आपको लगेगा टाइम, लेकिन यहाँ पर हमें टाइम को बचाना है एग्जाम में, वही इंपॉर्टेंट है। तो सिंपल सा आपको क्या देखना है, बेस देखना है, एक बटे सात कितना है, एक बटे सात का है चौदह सही दो बटे सात परसेंट, इसे कर दीजिए तीन से गुणा कर दीजिए, तो ये हो गया आपके सामने। और ये कितना हो गया छः बटे सात, कितना हो गया छः बटे सात। इसको आप सिंपल भी कर सकते हैं, उससे भी निकाल सकते हो आप। जैसे मान लीजिए तीन सौ, दोनों तरीके सिखा रहा हूँ, सात चौका अट्ठाईस, दो हो गया, सात दूनी चौदह, कितना बचा आपके सामने छः बचा, तो बयालीस और छः बटे सात, देखिए वही आ रहा है, ये परसेंट में हो गया हमारे पास, क्या हो गया परसेंट में। ये सारे जो मैं आपके सामने कर रहा हूँ ये आपको बिल्कुल तरीके से आने चाहिए, तभी जाके आप इन्हें कर पाएंगे। और देखिए आप एक बार यहां समझिए, अगर मान लीजिए आपके सामने आ गया तीन बटे आठ, कितना आ गया तीन बटे आठ को परसेंट में कन्वर्ट कीजिए, तो देखिए आठ कितना है यहाँ पे, ये देखिए ये रहा तीन बटे आठ का, तो एक बटे आठ का पहले देखिए तो बारह सही एक बटे दो, क्या करिए तीन से गुणा कर दीजिए, बारह दूनी चौबीस, तीन बटे दो। अब देखो अगेन यहाँ पे ये बड़ा हो गया तो कितना हो गया एक, इसे लिख देंगे तो कितना हो गया पच्चीस सही एक बटे दो। समझ में आ गया आपके सामने। तो यानी कि आपको ये चीज करवा रहे हैं यहाँ पे देखो, और देखिए जैसे मान लीजिए आपके पाँच बटे आठ आ गया, कितना आ गया पाँच बटे आठ, इसे कन्वर्ट कीजिए तो पाँच बटे आठ को कैसे करेंगे, कितना जानते हैं हम लोग, बारह सही एक बटे आठ कितना है बारह सही एक बटे दो, इसे हमने किया पाँच से, तो कितना हो गया साठ, और ये कितना हो गया पाँच बटे दो। इसे किया तो कितना हो गया पाँच में दो का भाग लगाया, दो, दो बार गया करके देखिए तो यहाँ पे दो सही एक बटे दो हो गया, इसे प्लस कर दीजिए कितना हो गया बासठ एक बटे दो। तो यानी कि आपको डायरेक्ट मल्टी, आपको ये याद कर लोगे ना तो आपको हर चीज आप निकाल पाओगे। और देखते हैं हम लोग एक बटे नौ दे रखा है आपके सामने, क्या दे रखा है एक बटे नौ। एक बटे नौ को हम लोग ने सिंपल किया तो कितना है ग्यारह सही एक बटे नाइन है। आपसे पूछ लिया कि दो बटे नौ का परसेंट में बदलिए, दो पॉइंट नौ का परसेंट में बदलिए, तो पहले आपको एक बटे नौ का आना चाहिए, कितना होता है ग्यारह सही एक बटे नौ, यानी कि आपको जो एक बेस है उसका याद होना चाहिए, उसको आप कीजिए दो से गुणा, तो कितना हो गया बाईस और दो बटे नौ।
इससे किया ग्यारह दूना बाईस और एक से किया दो बटे नौ। इसे आप सिंपल भी कर सकते हैं, अगर आप करना चाहो तो वो भी आप कर लीजिए, लेकिन जितना मैं आपको बता रहा हूँ उससे आप लोग ये कर लोगे। तो दो बटे नौ का बाईस बटे दो बटे नौ। हमेशा याद रखिए ये गलती मत कर देना। अब एक बार और देख लेते हैं, एक क्वेश्चन लेते हैं आपके सामने। जैसे मान लीजिए आपसे पूछा कि पाँच बटे बारह का बताइए, कितने का बताइए, पाँच बटे बारह का। अब आप इसको पहले करेंगे वो उस तरीके से तो वो तो लंबा हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, एक बटे बारह का देखना है। एक बटे बारह का क्या है यहाँ पर, आठ सही एक बटा तीन है, आठ सही एक बटा तीन है। तो इसे गुणा कर दीजिए पाँच से, तो आठ पंजे चालीस और ये हो गया पाँच बटे तीन। इसको भी आप सिंपल कर लीजिए, कितनी बार गया, एक बार गया, ये दो बचा। तो यानी कि क्या करना है आपको, कितना हो गया, दो बटे तीन हो गया। इसको इसमें जोड़ दीजिए forty one two by three. तो इस तरीके से आप सारे निकाल सकते हैं। एक और देख लेते हैं हम लोग। जैसे मान लीजिए आपके पास आ गया तीन बटे सोलह का आप परसेंट निकालिए, तीन बटे सोलह का निकालो आप परसेंट निकालो, तो कैसे करोगे, एक बटे सोलह का देखिए क्या है, एक बटे सोलह का ये रहा, कितना है छः सही एक बटे चार, और इसका आप कन्वर्ट कर देते हैं हम लोग। अब छः सही एक बटे चार है कितने का, एक बटे सोलह का, तीन से गुणा कर लीजिए, कितना हो गया छः तीन अठारह और तीन बटे चार। पाँच बटे सोलह का देखिए, एक बटे सोलह का क्या है हमारे पास, एक बटे सोलह का है छः सही एक बटे चार, तो छः सही एक बटे चार में क्या करेंगे, पाँच का गुणा कर देंगे, तो छः पंजो तीस, और यहाँ पे देख लीजिए पाँच बटे चार भाग करिए, कितनी बार गया, एक बार गया यहाँ पर, तो क्या करेंगे तीस एक सही एक बटे चार, इसमें जोड़ दीजिए इकतीस सही एक बटे चार, ये आ गया आपके पास परसेंट, इसकी आ गई वैल्यू। अब आपसे पूछा गया तीन बटे चौबीस का परसेंट बताइए, किसका बताइए, तीन बटे चौबीस का। अब तीन बटे चौबीस में एक बटे चौबीस का कौन क्या वैल्यू है, ये रही एक बटे चौबीस की, ओके, तो इसको हम कर लेते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं डायरेक्टली, एक बटे छः और तीन से किया तो चार तिया बारह। ओके, और ये कितना हो गया आपके सामने, तीन बटे छः। ठीक है, इसको अभी यहाँ पे एक बटे आठ, एक बटे आठ से कितना था, देखो यहाँ पे ये रहा, तो इसको काट लीजिए, ये हो गया। और देखो आप देखो यहाँ पर पाँच बटे चौबीस, दोनों कट नहीं रहे हैं, ठीक है। अब पाँच बटे चौबीस करने क्या करेंगे हम लोग, एक बटे चौबीस से कितना है, चार सही एक बटे छः, पाँच से गुणा कर दीजिए, पाँच चौका बीस और पाँच बटे छः, आगे परसेंट। देखो कितना फास्ट है, धीरे धीरे आप करोगे तो सारे आपको ये आंसर आ जाएंगे, बिल्कुल जल्दी, बहुत जल्दी आएंगे आपके आंसर यहाँ पर। इसके अलावा आप देखो एक बार यहाँ मान लीजिए आपको पूछा गया कि ये देख लीजिए एक बार, तीन बटे चालीस का निकालो परसेंट, कितने निकालो, तीन बटे चालीस का परसेंट निकालना है। तो अब देखो एक बटे चालीस से कितना है, पहले ये देखो एक बटे चालीस से कितना है, दो सही एक बटे दो, दो सही एक बटे दो, तो इसे क्या कर देंगे, तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये किया तो तीन तीन छः, तीन बटे दो। अब देखो ये क्या गया, हमारा जो अंश है वो बड़ा हो गया हर से, तो क्या किया हमने, एक सही एक बटे दो, एक सही एक बटे दो, कैसे किया देखो, दो एकम दो, ये बच गया, तो एक सही एक बटे दो। ये मैंने आपको सिखाया भी था कि जैसे मान लीजिए अगर आपको ये नहीं आया तो दो, दो एकम दो और इसको और यहाँ पे एक प्लस करके देख लो, तीन बटे दो आ रहा है, तो ये कितना हो गया, सात सही एक बटे दो, यानी कि तीन बटे चालीस का परसेंट कितना हो गया, सात सही एक बटे दो। और देखो यहाँ पर एक आपसे पूछ लिया गया पाँच बटे आठ, तो आपको डायरेक्ट याद होना चाहिए पाँच बटे आठ कितना होता है, बासठ और यहाँ पर एक बटे दो। अच्छा, अब आपसे मान लीजिए पूछ लिया पंद्रह बटे आठ का, किसके पूछ लिया, पंद्रह बटे आठ। अब कैसे करेंगे पंद्रह बटे आठ, तो देखो यहाँ पर पंद्रह बटे आठ करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, इसे हम ऐसे तरीके से लिख सकते हैं पाँच या पंद्रह और ये आठ, यानी कि ये हो गया पाँच बटे आठ। तो पाँच बटे आठ क्या होता है, पाँच बटे आठ का होता है यहाँ पर बासठ सही एक बटे दो, और यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, तीन से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो कितना हो गया, तीन दूनी छः और छः तीन अठारह और तीन बटे दो। इसको अभी लिख सकते हैं एक सौ छियासी और एक सही एक बटे दो और एक सौ सत्तासी एक बटे दो। इसे आप सिंपल भी कर सकते हो।
पंद्रह बाई आठ को हम लोग सौ से गुणा कर सकते हैं और आप पंद्रह सौ में निकाल लीजिए जितना कर सकता है ये, चार दूनी आठ, और यहाँ पर देखिए पच्चीस और पंद्रह को मल्टी करेंगे तो आपके पास ये आंसर आ जाएगा। यहाँ पे दो आ रहा है तो यानी कि हमारे पास आंसर सही है। तो इस तरीके से ये आप क्वेश्चन कर सकते हैं। बस आपको करना क्या है कि आपको ध्यान देना है कि जो चीज़ हमारे पास आ रही है वो किस लेवल की है। अब देखो जैसे मान लीजिए पाँच बटे आठ में आप लोग घूम जाते, जैसे पंद्रह बटे आठ का आप लोग ढूंढने में लग जाते, कैसे वही मल्टीप्लाई करते, फिर वही जैसे मैं बताया, तो इसमें टाइम लगता है। लेकिन अगर आपको पाँच बटे आठ का याद है, किसका याद है, पाँच बटे आठ आपको आता है, तो आप फटाफट तीन से क्या कर देंगे, उसको गुणा कर देंगे और आंसर निकाल लेंगे। एक और देखिए चार बटे सात का क्या होता है, चार से चार बटे सात का है सत्तावन सही एक बटे सात, ये दे रखा है आपके सामने। अब आपसे पूछ लिया जाए कि आप बताओ आठ बटे सात का बताइए कितनी होती है, आठ बटे सात का क्या होगा। तो क्या करेंगे यहाँ पर सिंपली आप यहाँ पे ध्यान रखिए चार बटे सात का क्या है, चार बटे सात का क्या है सत्तावन सही है एक बटे सात। तो इसको अभी आप दो से कर लीजिए, दो सौ चौदह, दो पंजे दस और एक ग्यारह, और यहाँ पर ये दो बटे सात, ये हो गया आपके पास percentage निकल गया सामने। तो आपको फास्ट तरीका इस तरीके से आप इसे कर सकते हैं। और देखिए अभी हम भिन्न को ही कन्वर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा जैसे मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि ये देखो फाइव बटे सेवन का हमारे पास आना चाहिए कितना है, इकहत्तर सही तीन बटे सात, और आपसे पूछ लिया कि दस बटे सात का बताओ, किसे बताया दस बटे सात का, तो इसको हम लिख सकते हैं पाँच इंटू दो बटे सात, यानी कि पाँच बटे सात का हमें पता होना चाहिए कितना है, इकहत्तर सही तीन बटे सात। इसको अगर हम दो से कर देंगे तो कितना हो गया, और ये हो गया दो तीन छः और एक सात, ये इसका हो गया percentage. तो आपको जो बेसिक तरीका है उससे हटके थोड़ा काम करना है। इस तरीके से काम करेंगे तो आपका जो आंसर है वो थोड़ा जल्दी आएगा और यहीं पर आप अपने जो एग्जाम का वो टाइम बचा पाएंगे। मान लीजिए अब आपसे पूछ लिया गया, अगर आपके सामने पूछता हूँ दो बटे उन्नीस का बताओ, दो बटे उन्नीस का बताओ, तो ये देखो यार सामने उन्नीस का, ठीक है, आपके सामने उन्नीस का आ रखा है। तो कैसे करेंगे आप लोग, आपको क्या करना है, दो बटे उन्नीस में भाग लगाइए, कितना दे रखा है हमारे पास, पाँच सही पाँच बटे उन्नीस है हमारे पास, ये है। तो क्या करोगे आप, इसको दो से गुणा कर दीजिए, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस बटे उन्नीस हो गया।
इतना याद रखिए आप लोग। तो यहाँ पर हमने ये आज ये सीखा है। नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे और क्वेश्चन लेंगे। अब देखो यहाँ पर मैं इसमें टाइम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, percentage अगर आप जैसे वो सिंपल तरीके से लगाने बैठ गए, जैसे वो लगाते हैं ना लोग कि भाई निकाल सौ से गुणा किया, फिर वहाँ से तो आपको टाइम खा जाएगा, वो 20-25 सेकंड वहाँ पे या फिर एक मिनट वहाँ पे देगा। अगर आपको ये चीज़ें आती है तो फटाफट आप मल्टीप्लाई करोगे और आंसर निकाल दोगे, इतना है। तो यानी कि ये जो जो टेबल है आपके सामने, ये वाली, ये सारी टेबल आपको एक तरीके से माइंड में फिक्स होनी चाहिए। और वो फिक्स कैसे होगी, यानी कि लर्न कैसे होगी, लर्न क्या है, प्रैक्टिस से होगी। आप 20, 50, 100, 200 क्वेश्चन करेंगे तो अपने आप ही आपकी जो पूरी जो percentage है वो समझ में आ जाएगी और आप इसे आसानी से कर पाएंगे। तो आज की क्लास में इतना ही है। नेक्स्ट क्लास में हम और इसके बारे में बात करेंगे। अभी हमने जो भिन्न है उसको परसेंट में कन्वर्ट करना सीखा है और जल्दी कन्वर्ट करना सीखा है। आगे हम लोग परसेंट को भिन्न में कन्वर्ट करना सीखेंगे और देखेंगे कि कैसे हम लोग जल्दी से जल्दी किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.